हर हर महादेव। माँ जगदम्बा भवानी शिवानी जी की कृपा के हम पात्र बने। आइए उनका वंदन करते हैं, उनकी कृपाएं, उनके अनुग्रह को समझते हैं। एक समय की बात है, भगवान देवादिदेव महादेव शिव और आदा शक्ति भगवती पार्वती आकाश मार्ग में विचरण कर रहे हैं, भ्रमण कर रहे हैं। तो देवी गिरिजा ने एक दृश्य देखा कि पृथ्वी पे एक शिवालय है और एक वृद्ध ब्राह्मण उस शिवालय में पूजा अर्चना किया करते थे। वो बड़ा गरीब था, लेकिन बहुत समय से उस शिवालय में भगवान शिव का वंदन करते थे। गांव से काफ़ी दूर जंगल में यह शिवालय है। माँ भगवती और भगवान शिव इस दृश्य को देख रहे हैं, क्योंकि ये ब्राह्मण उनकी अर्चना पूजा में अपना जीवन व्यतीत कर रहा है। देखा क्या दृश्य कि संध्या का समय हुआ, आरती पूजा ब्राह्मण ने की और उसके बाद मंदिर के पट मैंने दरवाजे बंद किए और अपने घर को जाने लग गया। मंदिर से थोड़ी दूर को आया तो विचार आया मन में, उसके कुछ उत्कंठा हुई मन में, और अपने पैरों में जो चप्पल पहनी हुई थी, जूता या चप्पल जो भी पहना था, वो उतार के अपने कांख के बगल में रख लिया, दबा लिया, इस भाव से कि ये ज़्यादा देर इसको पहन के रखूँगा तो ये टूट जाएगी, फिर दूसरी मैं कहाँ से लाऊंगा। ऐसा वो गरीब था। इस दृश्य को जब माँ जगदम्बा देख रही हैं तो भगवान शिव से कहने लगी कि प्रभु, ये ब्राह्मण आपकी इतनी सेवा अर्चना पूजा बंधन करता है, तो इसका जो कष्ट है, इसकी जो गरीबी है, उसको दूर कर दीजिए ना। आपकी ऐसी क्या महिमा है कि आप कभी-कभी कहीं पे बहुत ज़्यादा अनुकंपा करते और कहीं नहीं। भगवान शिव ने कहा कि नहीं देवी, ऐसा नहीं है, मैं ऐसा नहीं करता हूँ।
लेकिन कारण है कि इसके भाग्य में है नहीं, संपत्ति इसके भाग्य में अभी है नहीं। माँ जगदम्बा ने फिर कहा, बोले है कैसे नहीं, आप दो तो सही, आपका वो भजन करता है तो आपको देना चाहिए, उसको संपत्ति दो। मेरा हृदय बड़ा दयाल हो रहा है। अब भगवती शिवानी लगी जिद करने। भगवान शिव ने फिर कहा कि देवी इसके भाग्य में है नहीं। कि नहीं, मैं नहीं मानूंगी, मैं इस बात को कैसे मानूं, है कैसे नहीं, आप दो। भगवान शिव ने माँ जगदम्बा के हट के आगे हाथ जोड़े निवेदन किया कि ठीक है, जैसी आपकी आज्ञा, लेकिन ऐसा है कि आप देखती रहना, मैं फिर कह रहा हूँ इसके भाग्य में है नहीं। भगवान शिव ने एक धन की पोटली माँ जगदम्बा के ही, माँ योग माया के ही प्रभाव से प्राप्त की और वो पोटली उस रास्ते में जहाँ से वो ब्राह्मण चल रहा था वहाँ उसके सिर्फ मुख के आगे, उसके मुख के आगे जहाँ से वो चल रहा है रास्ते में फेंक दी। थोड़ी सी दूरी पे उसके सामने वो पोटली ऊपर से आकाश मार्ग से फेंक दी। ऐसा अक्सर होता है कि हमारे सामने हमारे सुख की वस्तुएं, हमारे कल्याण की वस्तुएं रखी होती है, हमारे कल्याण का मार्ग हमारे सामने होता है, लेकिन जब भाग्य में जिसके नहीं होता है उसको दिखाई नहीं देता है। ठीक इस तरह से कि जब वो पोटली वहां गिरी तो देखिए भाग्यवश उस ब्राह्मण के मन में भाव उत्पन्न हुआ, अकेला जा रहा है, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय चले जा रहा है, अपने चरण पादुकाएं भी काक के बगल में दबाई हुई है और नंगे पैर ही चल रहा है और विचार मन में आ रहा है कि अरे जो अंधे होते होंगे वो कैसे चलते होंगे। आंखें बंद कर ली उसने ब्राह्मण ने और चलता जा रहा ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय। जहाँ पे वो धन की पोटली सी वहाँ से आंखें बंद करके वहाँ से क्रॉस कर गया, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, आगे निकल गया। थोड़ा चार दस कदम जब ऐसे ही चला अंधा बन के आंखें बंद करके, तो फिर आंखें खोल दी, नेत्र खोले और कहने लगा, ओहो जिनके नेत्र नहीं होते होंगे उनका जीवन कितना दूभर होता होगा, बड़ा अचंभा है, बड़ा मुश्किल है, ऐसा कहने लगे। उधर भगवान शिव मुस्कुराने लगे और पल भर में और एक करिश्मा हुआ कि उसी मार्ग से पीछे से एक वेशभूष से राजा का बेटा है, यंग मैन है, तो राजा की वेशभूषा पहनी, घोड़े पे सवार है, दूर से दिखाई देता है, चकाचक पगड़ी आदि पहनी हुई है, तो राजा का पुत्र है। बहुत दूर से मार्ग में वो पड़ी हुई धन की पोटली दूर से देख ली और घोड़े को चाबुक लगाया और वहाँ उस पोटली के पास घोड़े से उतरा और वो पोटली उठा के अपने पास लेके घोड़े से रफू चक्कर हो गए। राज राजयोग था, धन की पोटली राजा को मिली है और उस ब्राह्मण को दिया तो भी नहीं मिला। यही कहने का मायने ये होता है कि भगवती शिवानी, यानी कि हम जब पूजा अर्चना या बहुत कोशिश भी कर रहे हैं कुछ अच्छा प्राप्त करने का, नहीं मिलता है, तो समझ लें कि हमारे अभी प्रारब्ध में वो है नहीं। उसका मतलब ये नहीं है कि हम अच्छा कर्म करना छोड़ दें, हमारे प्रारब्ध में वो चीज़ है नहीं, जिसके प्रारब्ध में थी वो आके वहाँ से उठा के ले गया। तो प्रारब्धों का बहुत बड़ा योगदान होता है। कर्म प्रा, प्रा, प्रधान ही ये जीवन है। तो यहाँ पे हमें निस्तेज या हताश या नाखुश ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। हाँ, ये ज़रूर प्रयत्न करना चाहिए कि हमें सन्मार्ग दिखाने वाले, हमारे अच्छे कार्यों को प्रेरित करने वाला ऐसा कोई हमें मिला है या ऐसी कोई कार्यकारिणी हमें बता रहा है तो उसको प्राप्त कर लेना चाहिए, वहाँ अंधे ना बने। हर हर महादेव।